हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं NPCIL के प्रीवियस ईयर के ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर को, जो कि एडवांस पेपर है, यानी कि पेपर टू के लिए यदि आप stipend training maintainer ITI fitter trade category second से एसटीटीएम पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है तो ये ऑफिशियल पेपर NPCIL के आपके लिए काफ़ी उपयोगी होगा। और एक खास बात देखिए यहाँ पे, जो आप लोगों को NPCIL का फीटर कैटेगरी का कैटेगरी सेकंड एसटीटीएम का पेपर जो होने वाला है, इसमें आप लोग को 120 मिनट का समय मिलेगा और मैक्सिमम जो मार्क होगा 150 अंक का होगा। और इसमें आप लोगों का जो क्वेश्चन आएगा, टोटल क्वेश्चन आएगा, द बुकलेट कंटेंट्स 50 क्वेश्चन। इस पुस्तक में कुल 50 प्रश्न होंगे। All question carry equal mark, three marks will be awarded for each correct answer. और सभी प्रश्नों के बराबर अंक, प्रत्येक सही उत्तर के लिए तीन अंक दिए जाएंगे। और zero one mark will be deducted for each incorrect answer. प्रत्येक गलत उत्तर के लिए आपके एक अंक काट लिए जाएंगे। यहाँ यानी कि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है वन थर्ड, यानी कि तीन क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो एक सही वाला भी आंसर जो किए हैं वो भी गलत, वो भी काट लिया जाएगा। तो ये ध्यान रखना है। तो ये NPCIL का ऑफिशियल पेपर है जो कि रा, राजस्थान रावतभाटा राजस्थान साइड का है, आईटीआई फीटर वालों के लिए। और ये पीडीएफ आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में NPCIL के अठारह NPCIL के NPCIL के अठारह प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वो डाउनलोड करके अपनी तैयारी करिएगा, जिससे आपको आइडिया भी लग जाएगा कि आप आपका पेपर कैसे आएगा। ठीक है, तो ये उसका क्या है, पेपर का फर्स्ट पेज है जिसमें सभी कैंडिडेट का इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, अनुदेश दिया हुआ है। चलिए हम लोग क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं डायरेक्टली। यहाँ पे देखिए, जो advance paper for ITI fitter category second STTM post के लिए है, इसमें जो पहला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन का लेवल आप लोग अपना अंदाजा लगाते चलिएगा और ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, one inch is equal to, एक इंच कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है? तो आपको पता है एक इंच कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो 2.54 सेंटीमीटर के बराबर होता है एक इंच। दूसरा क्वेश्चन है, a micrometer has an error of plus 0.02 millimetre, what is the correct value of millimetre when the micrometer reads 25.41 millimetre. यानी कि कह रहा है कि एक माइक्रोमीटर में plus zero plus zero point zero two millimetre की त्रुटि है। जब माइक्रोमीटर 25.41 मिलीमीटर पड़ता है तो मिलीमीटर में सही मान क्या होगा? ठीक है, तो इसका आंसर आपको बता, तो देखिए माइक्रोमीटर में कौन सी त्रुटि है, प्लस जीरो पॉइंट जीरो टू, यानी कि कोई भी चीज़ हम नापेंगे तो वो एक्यूरेट मान से कितना बड़ा होगा, प्लस जीरो पॉइंट जीरो टू। तो मान लीजिए कि ये कितना नापा हुआ है, twenty five, twenty five point four one मापा हुआ है, तो ये कितना अधिक है, ये ऑलरेडी क्योंकि प्लस में त्रुटि है तो इसको आपको निकालना पड़ेगा। जीरो टू को क्या कर दीजिएगा, माइनस कर देंगे, क्योंकि ये इतना बड़ा नाप रहा है आपका माइक्रोमीटर, तो इतना निकाल देंगे तो क्या हो जाएगा, twenty five point three nine correct answer हो जाएगा, जो कि ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है V block is use to hold round bar. V block is use to hold round bar. The V block usually has an angle of. V block गोलाकार छड़ को रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये वी ब्लॉक आमतौर पर कितने कोण पे होता है? बिल्कुल सही, अच्छा क्वेश्चन है। ये जो वी ब्लॉक का गोलाकार छड़ को रखने के लिए जो वी ब्लॉक का आमतौर पर कितने कोण को बनाया जाता है, 90 डिग्री को बनाया जाता है। आपने वर्कशॉप में भी देखा होगा वी ब्लॉक को कैसा रहता है, वो 90 डिग्री पे होता है। सभी क्वेश्चन रट जाइएगा क्योंकि ये NPCIL के प्रीवियस क्वेश्चन है, ऑफिशियल पेपर है, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वो पीडीएफ जरूर ले लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन देखिए दिया है, the operation of threading in drill hole is called. Drill किए गए छिद्र में थ्रेडिंग प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? टैपिंग कहा जाता है, ड्रिलिंग कहा जाता है, रिमिंग कहा जाता है या ग्राइंडिंग कहा जाता है। इन सभी क्वेश्चन को आप लोग नोट करते जाइएगा। जो ड्रिल किए छिद्र में थ्रेडिंग प्रक्रिया होती है उसे टैपिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थ्रेडिंग प्रक्रिया को टैपिंग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन फाइव नंबर का है, दिया है while grinding one must use. Grinding के समय क्या उपयोग करना चाहिए? डार्क ग्लास स्क्रीन का, डार्क शीशे की स्क्रीन का, या सेफ्टी गॉगल का यानी कि सेफ्टी चश्मा गॉगल का, या वेल्डिंग हेलमेट यानी कि वेल्डिंग हेलमेट के लिए, या सन ग्लास यानी धूप का चश्मा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा while grinding one most must be use safety goggle, ठीक है, सेफ्टी चश्मा पहनना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए सिक्स नंबर का, सिक्स नंबर का क्वेश्चन है a bearing has a nomenclature six three one zero Z Z, here ten is related to dot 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 of the bearing. एक बियरिंग का नामकरण में तिरसठ दस जेड जेड है, जहां दस बियरिंग के किससे संबंधित है, लंबाई से, भीतरी व्यास से, आकार से या बाहरी व्यास से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये किससे संबंधित है, भीतरी व्यास से। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेवन नंबर का देखिए दिया है the quality control allow at the most 0.4% defective parts, how many defective parts can be allowed in a production of 500 parts. गुणवत्ता नियंत्रक के केवल 0.4% दोषपूर्ण भागों की अनुमति देता है। ठीक है, तो 500 भागों के उत्पादन में कितने दोषपूर्ण भागों में अनुमति दी, अनुमति दी जानी चाहिए? करेक्ट आंसर ए जो है, ए एक ऑप्शन है 0.2 या 200 या 2 या 20। तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप लोग देखिएगा। 500 भागों को कितने गुणवत्ता केवल दोषपूर्ण पाया जा रहा है, तो 0.4%, परसेंट को हम लोग बटा में 100 कर सकते हैं। 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 कैंसिल हो गया। अब क्या हो जाएगा, पाँच चौके बीस, एक के बाद दशमलव है, तो करेक्ट आंसर कितना आ रहा है, 2 आ रहा है। तो 2 कौन से ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, तो सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आठवां नंबर दिया है, the most commonly used standard length of hexa blade is. Hexa blade की सबसे अधिक इस्तेमाल की जाने वाली मानक लंबाई क्या है? 6 इंच है, 8 इंच है, 10 इंच है, 12 इंच है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइज ठीक कर लीजिएगा कि सबसे ज़्यादा अधिक इस्तेमाल की जाने वाली मानक लंबाई जो होती है 12 इंच का होता है। डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 9 नंबर का क्वेश्चन देखिए, which is the weakest element in a flange coupling joint. Flange coupling में सबसे कमजोर अंश कौन सा होता है? फ्लेंज, शाफ्ट, की या बोल्ट। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, की हो जाएगा, जो कि फ्लेंज कपलिंग में सबसे कमजोर अंश कौन सा होता है, की होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is used for transmission of mechanical power. यांत्रिकी शक्ति के प्रसारण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जा सकता है? Chain, bolt, coupling, all of this. तो देखिए यांत्रिकी शक्ति के प्रसारण यानी कि ट्रांसमिशन के लिए हम चेन का भी इस्तेमाल करते हैं, बोल्ट का भी इस्तेमाल करते हैं, चेन का भी इस्तेमाल करते हैं, बोल्ट का भी इस्तेमाल करते हैं और कपलिंग का भी इस्तेमाल करते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these, यानी कि ये सभी करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, rust is form from the reaction of iron and dot dot. लोहा और किसके प्रतिक्रिया से जंग लगता है? किसके प्रतिक्रिया से, ये आपको ऑप्शन में मैं बता दूं, एच टू है, एन टू है, ओ टू है, सी ओ टू है। तो देखिए आयरन और ऑक्सीजन के रिएक्शन से, लोहा और ऑक्सीजन की प्रतिक्रिया से जंग लगता है ना, रस्ट फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे ट्वेल्व नंबर। ट्वेल्व नंबर को क्वेश्चन को आप आंसर हमें बताइएगा। यहाँ पे ट्वेल्व नंबर मैं ला दे रहा हूँ, देखिए ये है ट्वेल्व नंबर, बोलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। दिया है the pin of cross pin hammer dot dot dot. Cross pin हथौड़े की पिन कैसा होता है? Bend toward the handle, handle की ओर झुका होता है, या क्रॉस हैंडल होता है, हैंडल की ओर क्रॉस होता है, या बोथ ए और बी दोनों होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हैंडल की ओर क्रॉस होता है, cross to the handle correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए thirty number, दिया है brass is an sorry तेरह नंबर का क्वेश्चन दिया है brass is an alloy dot dot dot. Brass जो है किसका एलॉय है? पीतल का, पीतल की मिश्र धातु है किसका किसका? ब्रास जो है पीतल मिश्र धातु किसका है? तांबा और टिन का, सीसा और टिन का, तांबा और जस्ता का, तांबा और चांदी का। तो देखिए पीतल यानी कि ब्रास ये किसका मिश्रित होता है, मिश्रण होता है? तो ये होता है तांबा और जस्ता का। सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉपर एंड जिंक का जो होता है एलॉय होता है ब्रास। अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, दिया है one millimetre equal to in micron. One एक मिलीमीटर में माइक्रोन किसके बराबर होता है, कितने माइक्रोन के बराबर होता है? ये आप लोगों को रटा रटा है क्वेश्चन होना चाहिए। एक हज़ार होता है। एक मिलीमीटर में कितना माइक्रोन होता है? एक हज़ार माइक्रोन के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर दिया है a cutting tool use to finish and enlarge a hole is known as. छिद्र को परिसज्जित और बड़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाले कटिंग टूल को क्या कहा जाता है? ड्रिल कहा जाएगा, टैप कहा जाएगा, रीमिंग कहा जाएगा या डाई कहा जाएगा? तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रीमर, रीमर कहा जाता है ना। जब छिद्र को परिसज्जित और बड़ा करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले कटिंग टूल को क्या कहा जाता है? रीमर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन नंबर दिया है the ability of metal to drawn into wire is measure of its. धातु को तार जैसा बनाने की क्षमता इसकी का एक माप है, किसका? तन्यता का, भंगुरता का, आघातवर्धनीयता का, कठोरता का। तो देखिए जो डक्टिलिटी है गुण होता है, धातु को तार जैसा बनाने की क्षमता होती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्रह number, the angle which is less than ninety degree is called. देखिए एक एंगल जो 90 डिग्री से कम होता है उसको क्या कहते हैं? तो जो कोण 90 डिग्री से कम होता है उसे क्या कहा जाता है? अधिक कोण, न्यून कोण, समकोण या इनमें से कोई नहीं। तो जो 90 डिग्री से कम होता है कोण उसे न्यून कोण कहते हैं, एक्यूट एंगल कहते हैं। अब देखिए मैं बारी बारी से ऑप्शन को डिस्कस करूं। अधिक कोण क्या होता है? तो अधिक कोण वो कोण होता है जो जो 90 डिग्री से अधिक होता है वो एब्ट्यूस एंगल होता है, अधिक कोण होता है। जो 90 डिग्री से कम होता है वो एक्यूट एंगल न्यून कोण होता है। और जो 90 डिग्री का होता है उसे हम लोग समकोण कहते हैं। और एक 80 डिग्री का कोण बनाए कोई भी दो लाइन 180 डिग्री को, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं 180 डिग्री का कोण या सरल रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 18 नंबर दिया which among the following unit is the largest unit for measurement of angle. निम्नलिखित में से कौन सी इकाई कोण मापने की सबसे उच्चतम इकाई है? रेडियन, सेकेंड, मिनट, डिग्री। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन आना चाहिए, जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। रेडियन जो है इकाई कोण मापने की सबसे उच्चतम इकाई है रेडियन। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 19 नंबर, In grinding wheel specification symbol V represent, grinding wheel विनिर्देशन में प्रतीक वी क्या दर्शाता है? ग्रेन साइज को, ग्रेड को, टाइप ऑफ बॉन्ड को या एब्रेसिव ग्रिट साइज को। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बॉन्ड के प्रकार को, जो we symbol है ये बॉन्ड के प्रकार को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर का देखिएगा, दिया है which of the following is primarily a removal type joint. निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य रूप से हटाने वाला संयुक्त का प्रकार है? वेल्ड ज्वाइंट यानी कि वेल्ड संयुक्त, रिवेट ज्वाइंट, ब्रेस ज्वाइंट या बोल्ट ज्वाइंट। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? बोल्ट ज्वाइंट जो होता है ये मुख्य रूप से हटाने वाला ज्वाइंट होता है ना, इसे कभी भी हम लोग खोलकर हटा सकते हैं। और बाकी जो है वेल्ड ज्वाइंट हो गया, रिवेट ज्वाइंट हो गया, ब्रेस ज्वाइंट ज्वाइंट हो गया, ये सभी फिक्स ज्वाइंट होता है, जल्दी इसे खोल पाना मुश्किल है। अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन नंबर का दिया है which one of the following material is use for making grinding wheel. निम्नलिखित में से किस पदार्थ को ग्राइंडिंग व्हील बनाने के लिए उपयोग किया जाता है? सिलिकॉन कार्बाइड का, लेड सल्फेट का, सोडियम क्लोराइड का या कैल्शियम कार्बोनेट का। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग ग्राइंडिंग व्हील बनाने के लिए किया जाता है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू नंबर दिया है the process of precision grinding of part with loose dust type abrasive is known as. ढीले धूल के प्रकार के अपघर्षक सूक्ष्म ग्राइंडिंग प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? होनिंग कहा जाता है, पॉलिशिंग कहा जाता है, लैपिंग कहा जाता है या बफिंग कहा जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बफिंग कहा जाता है। ठीक है, ढीले धूल के प्रकार के अपघर्षक से सूक्ष्म ग्राइंडिंग प्रक्रिया को बफिंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the point angle of general purpose twist drill is. सामान्य उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल की जाने वाली ट्विस्ट ड्रिल का बिंदु कोण कितना होता है? ऑप्शन है बारह अंश, एक सौ अठारह अंश, नाइन्टी अंश या पैंतालीस अंश। तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? एक सौ अठारह अंश जो होता है ड्रिल का बिंदु कोण होता है, यानी ट्विस्ट ड्रिल कोण कितना होता है? वो एक सौ अठारह अंश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर नंबर। ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन है the grain size of grinding wheel is indicated by number. Very fine grain size indicated by number. Grinding wheel के कण का माप संख्याओं से सूचित किया जाता है, बहुत बारीक कण का माप की संख्या से सूचित किया जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन है दस से चौबीस, तीस से साठ, सौ से एक सौ अस्सी या दो सौ बीस से छः सौ। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? देखिए ग्राइंडिंग व्हील के कण की माप की संख्या जो उसके बहुत बारीक कण होता है ना, जितना अधिक संख्या होगा, ग्रेन साइज की संख्या जितनी अधिक होगी वो क्या होगा, उतना ही बारीक कण होगा। अब सोचिए बड़ा बड़ा कण रहेगा तो कम आएगा, और छोटे छोटे कण रहेंगे तो अधिक आएंगे, तो इसलिए छोटे छोटे कण होंगे तो अधिक होंगे, अधिक होंगे, इस वजह से वो क्या होगा, बारीक कण होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पे बारीक कण पूछ दिया, फाइन ग्रेन्स पूछ दिया है। अगर ये बड़ा बड़ा ग्रेन पूछेगा तो क्या होगा आंसर, जितना ही कम ग्रेन होगा उतना ही बड़ा बड़ा ग्रेन साइज होगा ना, तो ये याद रखिएगा, क्योंकि बड़ी चीज़ें कम, देखिए बड़ा बड़ा कोई चीज़ है तो दस ही में ज़्यादा हो जाएगा, और छोटी छोटी चीज़ें तो सौ में भी वो कम रहेंगे, तो इस वजह से ग्रेन की साइज लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर दिया है, which material is highly brittle, कौन सा पदार्थ अत्यधिक भंगुर है, कॉपर, लीड, कार्बन स्टील या कास्ट आयरन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा कास्ट आयरन जो है ये अत्यधिक भंगुर होता है, याद रखिएगा कास्ट आयरन सबसे ज़्यादा भंगुर होता है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं twenty six number, what is the colour of oxygen cylinder. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, एक ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग कैसा होता है, ब्राउन, ब्लैक, रेड, ग्रे। तो इसका आप लोगों का कमेंट में आंसर आना चाहिए। तो ऑक्सीजन सिलेंडर जो होता है ये किस कलर का होता है, तो ये ब्लैक कलर का होता है, काला रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S W G is use for measuring of, S W G मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए थ्रेड की पीस, तार की लंबाई, चादर की मोटाई या थ्रेड का प्रकार। तो थिकनेस ऑफ सीट को नापने के लिए एस डब्ल्यू जी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, which of the following can be bent into U shape, निम्नलिखित में से किसे यू आकार में मोड़ा जा सकता है, कास्ट आयरन बार को, माइल्ड स्टील बार को, कंक्रीट बार को या ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए करेक्ट आंसर जो हो जाएगा which of the following can be bent into U shape, तो माइल्ड स्टील बार जो होती है इसे यू शेप में ढाला जा सकता है। निम्नलिखित में से यू आकार में मोड़ा जा सकता है माइल्ड स्टील बार को, करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर दिया, which is generally applied for identification of unevenness of two mating surface, दो युग्म सतह के असमतलता को पहचानने के लिए आमतौर पर क्या प्रयोग किया जाता है, प्रूसियन ब्लू, पेनिट्रेंट या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रूसियन ब्लू का प्रयोग किया जाता है असमतलता को पहचानने के लिए। सतह के असमतलता को पहचानने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, प्रूसियन ब्लू का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर दिया है, select the most appropriate answer, the least count of vernier calipers is. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को तो ये बिल्कुल आंख बंद करके मार देना चाहिए। वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक कितना होता है, कितना होता है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू मिलीमीटर होता है। नेक्स्ट है graphite is use as lubricant, graphite किसका स्नेहक है, एक स्नेहक है लिक्विड या सेमी लिक्विड या सॉलिड या, तो ग्रेफाइट कैसा होता है, आपने ग्रेफाइट देखा होता है तो ये कठोर अवस्था में होती है, सॉलिड अवस्था में होता है, तो ये किस प्रकार का लुब्रिकेंट होता है, सॉलिड कठोर टाइप का लुब्रिकेंट होगा। और जो लुब्रिकेंट लिक्विड द्रव अवस्था में रहता है तो वो लिक्विड लुब्रिकेंट कहलाता है। और जो अर्ध अर्ध लुब्रिकेंट होता है, यानी कि आधा तरल अवस्था में रहेगा आधा कठोर अवस्था में रहेगा, तो वो सेमी लिक्विड लुब्रिकेंट कहलाता है ना। तो ग्रेफाइट कैसा होता है? कठोर होता है, इसलिए इसे सॉलिड लुब्रिकेंट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू नंबर दिया है, the bush bearing is generally made of. जो बुश बियरिंग होता है वो आमतौर पर किसका बना होता है? ब्रोंज का, वाइट मेटल का, स्टील का या कास्ट आयरन का। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जो बुश बियरिंग होता है generally made of made of bronze, bronze का बना होता है। करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दिया है थर्टी थ्री नंबर का question, millimetre scale in a micrometer is marked as dot dot. एक माइक्रोमीटर में मिलीमीटर स्केल को किस प्रकार चिन्हित किया जाता है? स्पिंडल के द्वारा, रैचेट के द्वारा, थम थिम्बल के द्वारा या बैरल के द्वारा। तो किसके द्वारा? तो बैरल के द्वारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक माइक्रोमीटर को मिलीमीटर स्केल को बैरल द्वारा चिन्हित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर नंबर दिया है, the diameter of a hole is measured by. एक छिद्र का व्यास किसके द्वारा मापा जाता है? डेप्थ माइक्रोमीटर द्वारा, डायल गेज द्वारा, इनसाइड माइक्रोमीटर द्वारा या आउटसाइड माइक्रोमीटर द्वारा। ये भी सबसे इजी क्वेश्चन है। इनसाइड माइक्रोमीटर द्वारा छिद्र का व्यास को मापा जाता है। अब डेप्थ माइक्रोमीटर क्या होता है? तो डेप्थ से हम गहराई को नापते हैं, ठीक है, और आउटसाइड माइक्रोमीटर से भी हम लोग बाहरी व्यास मापने के लिए प्रयोग में करते हैं ना। अगले क्वेश्चन के देखिए, least count of bevel protector is. Bevel protector का अल्पतमांक कितना होता है? तो बेवेल प्रोटेक्टर का अल्पतमांक कितना होता है ये आपको आना चाहिए बिल्कुल। थर्टी फाइव का कौन सा आंसर सही हो जाएगा? एक minute, five minute, zero point five degree या वन डिग्री। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फाइव मिनट करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर दिया है, combination pliers are not use for. Combination plier किसके लिए प्रयोग नहीं होता है? कॉम्बिनेशन प्लायर को लिए डॉट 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 उपयोग नहीं किया जाता है। कटिंग के लिए, ट्विस्टिंग के लिए, हैमरिंग के लिए, होल्डिंग के लिए। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हैमरिंग यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। कॉम्बिनेशन प्लायर को हैमरिंग के लिए उपयोग नहीं किया जाता है, बल्कि कॉम्बिनेशन प्लायर को लिए कटिंग है, हैमरिंग और होल्डिंग के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन पे बढ़ते हैं। देखिए थर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन है, a tape is broken at the surface of the work piece, this broken tape can be remove by using dot dot. Work piece की सतह पर एक टेप टूट गया है, इससे टूटे गए टेप को किसका उपयोग करके निकाला जा सकता है? पंच का, कटिंग प्लायर का, टेप एक्सट्रैक्टर का या वेल्डिंग का। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो हो जाएगा टैप एक्सट्रैक्टर का प्रयोग करके हम लोग टूटे हुए टेप को निकाल सकते हैं। टूटे हुए टेप, ठीक है, टूटे हुए टेप को टैप एक्सट्रैक्टर का उपयोग करके हम लोग निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight number, थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है, choose most appropriate answer. Desire desirable hardness is file in generally. सबसे उपयुक्त उत्तर चुनिए। किसी फाइल में वांछनीय कठोरता का आमतौर पर क्या होता है? बीस एस आर सी होता है, साठ एच आर सी होता है, अस्सी एच आर सी होता है या तीस एच आर सी होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? साठ H R C correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी नाइन नंबर दिया है, which of the following can not be used for locking of a bolt. Bolt को लॉक करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग नहीं किया जा सकता? वायर का, डिस्क वाशर का, नट का या स्पैनर का। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। स्पैनर का बोल्ट को लॉक करने के लिए निम्नलिखित में से उपयोग नहीं किया जा सकता है। बाकी हम लोग बोल्ट को लॉक करना होगा तो वायर, डिस्क वाशर और नट का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर दिया है, it is similar to screw but it has no head and has threaded on the both ends, centre portion has no thread, it is called. यह पंच के समतुल्य है, इसका कोई सिर नहीं है और इसके दोनों ओर थ्रेड है, इसलिए मध्य भाग में थ्रेड नहीं है, इसे क्या कहा जाता है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, चलिए इसको हम लोग करते हैं। तो इसे क्या कहेंगे? डीई स्पैनर मतलब डबल इंडेड स्पैनर, नट कहेंगे, बोल्ट कहेंगे या स्टड कहेंगे। तो देखिए सबसे अच्छा है, यह सिमिलर टू स्क्रू, स्क्रू की तरह होता है, बट नो हेड, हेड नहीं होता है, हैज थ्रेड, थ्रेड होता है ऑन बोथ एंड्स, दोनों एंड पर, but centre portion no head no thread, यानी कि सेंटर पे कोई थ्रेड नहीं होता है, तो इसे क्या कहते हैं? स्टड कहते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, स्टड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतालीस नंबर दिया है, dot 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 is not a lapping compound. Lapping compound नहीं है, कौन सा? Silicon carbide, aluminium oxide, iron carbide या बोरान कार्बाइड। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, आयरन कार्बाइड करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, feeler gauge is use to check. Feeler gauge का प्रयोग किसकी जांच के लिए किया जाता है? गैप के लिए, लेंथ के लिए, डेप्थ के लिए या डायमीटर के लिए। तो फीलर गेज का प्रयोग हम लोग गैप यानी कि अंतराल के लिए करते हैं। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन 43 नंबर है, दिया है which of the following is not a cutting tool material. निम्नलिखित में से कौन सा कटिंग टूल बनाने वाला पदार्थ नहीं है? एच एस एस या टंगस्टन कार्बाइड या सिरेमिक्स या रॉट आयरन। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रॉट आयरन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 नंबर दिया है, what is the value of a thread angle of metric thread in degree. Metric thread में थ्रेड का कोण कितना डिग्री होता है? साठ, तीस, पचपन या पचहत्तर। तो देखिए मीट्रिक थ्रेड में थ्रेड का जो कोण होता है वो होता है साठ डिग्री। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं फोर्टी फाइव नंबर दिया which of the following is not attracted by magnet. निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चुंबक द्वारा आकर्षित नहीं होता है? S S four one zero या S S three one six या कार्बन स्टील या ऑल ऑफ these. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? S S three one six जो है ये चुंबक के द्वारा आकर्षित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर दिया है, guide pin is called. Guide pin को क्या कहा जाता है? Dowel pin, halo pin, split pin, table type pin. तो जो गाइड पिन है उसे डोवेल पिन कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, stainless steel is generally made from iron and dot dot. Stainless steel जो होता है आमतौर पर लोहे और किससे बनाया जाता है? सी आर से, के से, सी ए से या एच ई से, हीलियम से। तो यहाँ 47 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी आर क्रोमियम से। Next question 48 number, chemical formula of acetylene is. Acetylene का रासायनिक सूत्र क्या है? C H four, C two H two, C six H six या सी ओ। तो यहाँ पर कर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जो होगा बी हो जाएगा, C two H two correct answer हो जाएगा। ये जो है मीथेन हो जाता है, ठीक है, और ये कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी टू एच टू, ये क्या हो जाएगा? एसिटिलीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, convert four upon five into decimal. तो चार बटा में पाँच दिया हुआ है, डेसिमल में इसे बदलना है तो क्या करेंगे, बस पाँच से डिवाइड कर दीजिए चार को, तो क्या हो जाएगा, पॉइंट लगाइए, पॉइंट लगाएंगे तो ये फोर हो जाएगा, फोर जीरो हो जाएगा और पाँच अटे चालीस कट जाएगा और डेसिमल में कन्वर्ट होके क्या हो गया, पॉइंट एट आंसर हो जाएगा। पॉइंट एट कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिया choose most appropriate option full form of PSI is. क्या होता है पीएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है? पर स्क्वायर इंच दे दिया है ना, तो पी का इसमें बताना है, सबसे उपयुक्त विकल्प चुने पीएसआई का पूर्ण रूप के लिए। तो देखिए पाउंड, पाउंड्स पर स्क्वायर इंच होगा या प्रेशर पर स्क्वायर इंच होगा या पावर पर स्क्वायर इंच होगा, पोटेंशियल पर स्क्वायर इंच होगा। हमें इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना आना चाहिए। और एक बार मैं कह रहा हूं कि NPCIL के 18 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो कि आपको ले लेना है और अपनी तैयारी करना है, क्योंकि 18 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि आप देखते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा कि NPCIL Rajasthan Rawatbhata Rajasthan side से कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ये वहीं का ऑफिशियल पेपर है प्रीवियस ईयर का। तो चलिए, इसका अभी तक कमेंट हमें नहीं आया, मैं इसका आंसर बता दूं। 50 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पीएसआई का फुल फॉर्म होता है pounds per square inch, pounds per square inch correct answer हो जाएगा। तो इस प्रकार जितने भी क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर के, आपको 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 120 मिनट का समय मिलता है। तो ये आपको बहुत ही बहुत ही ईजी है यदि आप अपना ट्रेड फोकस किए हैं तो।
उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कि NPCIL से रिलेटेड और आपकी तैयारी की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.